Hello friends, welcome to cook with Soni. आज हम देखने वाले हैं घर पर ही बाज़ार जैसे बड़े बड़े अंकुरित दालें कैसे बनाएँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाते वक्त मैं आपको बहुत सारे टिप्स भी बताने वाली हूँ। इससे आप घर पर ही एकदम बाज़ार जैसे दालों को अंकुरित कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिए है आधी कटोरी मूंग, यानी कि ये हरे मूंग है, ये आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएँगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर मैंने मोट ली है, यानी कि मटकी ली है। इसकी जगह पर आप चना ले सकते हैं और और भी कुछ दालें ले सकते हैं जो आपको पसंद है और आपके घर में अवेलेबल है वो। तो यहाँ पर मैंने मूंग और मोट लिए है। इन दोनों को मैंने लगभग सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। तो इन दोनों को अच्छे से दो पानी से वॉश कर लिया था और ढेर सारा पानी डालकर इस तरह से इसे भिगो कर ले लिया है। और आप देख सकते हैं आठ घंटे बाद ये एकदम फूल कर डबल हो गए हैं। इतने ही मैंने लिए थे और इसकी साइज़ आप देख सकते हैं, ये फूलने के बाद डबल साइज़ के हो गए हैं। ये देखिए, उसी के साथ साथ मूंग भी मैं आपको दिखाती हूँ। इन्हें भी मैंने दो पानी से धो लिया था, उसके बाद ढेर सारा पानी डालकर आठ घंटे के लिए भिगो कर रख दिया है। तब इन दोनों को हम इसका जो पानी है उसे निकाल देंगे और फिर से एक बार इसे धो लेंगे। इससे क्या होगा कि जब भी हम मूंग या फिर किसी भी दालों को भिगो कर रखते हैं तो उसमें थोड़ी सी स्मेल आती है, तो वो स्मेल ना आए इसलिए हमें इसे दो पानी से फिर से एक बार अच्छे से धो लिया है। तो अब हम इसे का जो पानी है उसे निकाल दिया है और इसे हम एक छन्नी में निकालेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास है ये इस तरह की स्टील वाली छन्नी, तो मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। आपके पास अगर ये है तो इसमें आप डाल सकते हो या फिर किसी भी छोटी छन्नी या फिर जो प्लास्टिक वाले होते हैं जाली के, जो जिसमें आप सब्जियाँ वगैरह धोते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं। पर ध्यान रखिए कि नीचे से इस तरह के इसमें छेद होने चाहिए। इससे क्या होगा कि जो एयर है वो नीचे से भी लगती रहेंगी और हमारी जो दालें हैं बहुत ही अच्छे से sprouts इसके आ जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने दो साइड में एक तरफ मूंग और एक तरफ मोट यानी कि मटकी को रख दिया है और इस तरह से फैला दिया है। इसके नीचे एक बर्तन रखा है, जो भी एक्स्ट्रा का पानी होगा वो पूरी तरह से निकल जाएगा। ध्यान रखिए कि हमें इसका पूरा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेना है, तभी हमारे जो दालें हैं वो एकदम खिली खिली बनकर तैयार होगी। अगर इसमें पानी रहेगा तो इसमें स्मेल भी आने लगेगी और ये चिपचिपी बनकर तैयार होती है। तो इसीलिए इसका जो एक्स्ट्रा का पानी है वो पूरा मैं इस तरह से निकाल दूँगी। आप देख सकते हैं साइड में पानी है तो वो भी हम इसी तरह से निकाल लेंगे। अभी इसे रखकर लगभग 10 से 15 मिनट हो गए हैं और इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल गया है। तो यहाँ पर मैंने एक किचन टॉवेल लिया है, क्लीन किचन टॉवेल लिया है और इसे इस तरह से हम इस पर ढक देंगे। ध्यान रखिए कि पूरी तरह से अच्छे से हमें इसे ढकना है, बिल्कुल हवा इसमें नहीं लगनी चाहिए।
तो देखिए इस तरह से मैंने इसे अच्छे से ढक दिया है और अब हम इसके ऊपर एक ढक्कन रख दे, रख देंगे। इसकी जगह पर आप एक प्लेट भी रख सकते हैं और नीचे जो मैंने डब्बा रखा था वो भी मैंने नीचे से रख दिया है ताकि नीचे से भी हवा खे, खेलती रहेगी और हमारी जो दालें हैं वो स्प्राउट हो जाएँगी। तो अभी लगभग मैंने इसे बारह से पंद्रह घंटे के लिए साइड में रख दिया था और अभी पंद्रह घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। तो पंद्रह घंटे हो गए हैं। मुझे थोड़े से बड़े बड़े स्प्राउट चाहिए थे, इसलिए मैंने इसे पंद्रह घंटे रख दिया है। अगर आप आठ से सात से आठ घंटे भी रखोगे तो भी इसमें अच्छे से sprouts आ जाते हैं। और नीचे जो हमने डब्बा रखा था उसमें आप भाप देख सकते हैं। तो देखिए कितने अच्छे sprouts इसके आ गए हैं, एकदम बड़े बड़े लंबे लंबे sprouts आ गए हैं और बिल्कुल खिली खिली हमारी दालें हैं। तो मैं आपको मूंग भी दिखाती हूँ, ये देखिए। तो देखिए मूंग में भी कितने बड़े बड़े sprouts यहाँ पर आ गए हैं। तो इस तरह से बड़े बड़े मुझे चाहिए थे तो मैंने इसे थोड़ा सा ज़्यादा घंटे के लिए यानी कि पंद्रह घंटे के लिए रख दिया था। अगर आपको नॉर्मल छोटे साइज़ के चाहिए तो आप इसे आठ घंटे भी रखोगे तो भी बहुत ही अच्छे से इसमें sprouts आ जाते हैं। तो देखिए एकदम खिले खिले हमारे sprouts बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह से आप बहुत सारी दालों से भी इसे बना सकते हैं, पर ध्यान रखना है कि जब भी हम इसे छन्नी में डालें तो इसमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अगर इसमें पानी रहेगा तो ये चिपचिपी बनती है और इसमें से अलग सी गंदी स्मेल आने लगती है। तो देखिए एकदम खिले खिले हमारे मोट और मूंग दोनों भी तैयार हो गए हैं। इसी तरह से आप बनाइए और घर पर ही इसे खाइए, बहुत ही हेल्दी होता है ये। अगर आपको ये मेरा तरीका और ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो video को लाइक करिए, शेयर करिए और अभी तक चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Thank you.